गौरों में है यह वैभव का दिन है आजहादी के बाद पहली बार हमारी अपनी नई संसद में ये सपत समारो हो रहा है अब तक ये प्रक्रिया पूराने सदन में हुआ करती थी आज के इस महत्वपुन दिवस्पर मैं सभी नवनिर्वाचित संसदों का रुदे से स्वागत करता हूं सबका अभिनंदन करता हूं और सबको अनेक अनेक शुप कामनाई देता हूं संसद का ये गठन भारत के सामान ने मानवी के संकल्पों की पूर्ति का है नए उमंग नए उत्सा के साथ नई गती नई उचाई प्राप्त करने के लिए ये अत्यंत महत्वपुन आउसर है स्रेश्ट भारत निर्मान का विक्सिद भारत 2047 तक का लक्ष ये सारे सपने ले करके ये सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंब हो रहा है विश्वकां सबसे बड़ा चुनाव बहौती शांदार तरीके से बहौती गवरव में तरीके से संपन्ध होना ये हर भारती के लिए गर्व की बात है 140 करोड देश वाच्चों के लिए गर्व की बात है करीब 65 करोड से जादा मददाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया ये चुनाव इसलिए भी बहौत महत्वपूर बन गया है कि आज़ादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है और ये अवसर साट साल के बाद आया है ये अपने आप में बहुत बड़ी गवरोपूर न घटना है साथियों जब देश की जनता ने तीसरे कायरकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है मतलब उसकी नियत पर महर लगाई है जनता जनार्दन के प्रति उसके समर्पन भाव को महर लगाई है और मैं इसके लिए देश वास्यों का रदे से आभार व्यक्त करता हूँ गत दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रस्थावित करने का निरंतर प्रयास किया है क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ ले करके माभारती की सेवा करे 140 करोर देश वाजों की आशा आकांख्षाओं को परिपूर्ण करे हम सब को साथ ले करके चलना चाहते हैं सब को साथ ले करके संविधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मिर्णेयों को गती देना चाहते हैं अठारवी लोकसभा में हमारे लिए खुशी के बात है कि युवास सावसदों की संख्षा अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांस्कृत करतव्या और करुणा का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे यहां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोगसभा भारत के अमरितकाल की इस लोगसभा का गठन वो भी एक सुपसंकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पित है जो लोग भारत की लोगतांत्री परमपराओं पे निश्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भूलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोगतांत्र पे जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे है भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भूलेगी कि भारत के संविधान को पूरी तरह नकार दिया गया था संविधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोकतंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था एमर्जन्सी के ये 50 साल इस संविधान की रक्षा करते हुए भारत के लोकतंत्र लोकतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो 50 साल पहले की गई थी और लोकतंत्र पे काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन तलोकतंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के सम्विधान की निर्विस दिशा के अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जंता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है ये बहुती महान विजय है बहुती भव्य विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाचों को विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाचों का अज विश्वाद दिलाता हूं कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा महनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देख करके आगे चल दा है मानिया सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेक्षाएं है मैं सभी सांसदों से आगरे करूँगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली है शायद इस अठारवी लोग सभा में विपक्ष देश के सामान्य नागरीकों की विपक्ष्टे नाते उनकी भुमिका की अपेक्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाय रखने की अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूँ कि विपक्ष उस पे खरा उतरेगा साथियों सवधन में सामान्य मान्य नागरीकों की अपेक्षा रहती है डिबेट की डिजिलेंस की लोगों को अपेक्षा नहीं है कि नकरे होते रहे ड्रामा होते रहे डिस्ट्रिमंस होता रहे लोग सब्स्टंस चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं डेश को एक अच्छे विपक्ष की आवश्यक्ता है जिम्मेबार विपक्ष्ठी आवश्यक्ता है और मुझे पक्का विश्वाद है कि इस अठारवी लोग सब्हा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानविकी इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विक्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सब का दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करोण नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सफलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानवजात की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सोचलीस करोण नागरिक परिश्रम करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा ये सदन वो एक संकल्प का सदन बने हमारी अठारवी लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो साथियों मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बधाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूं और अनेक-अनेक अपिक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नए अदाईत्व दिया है उसको बक्खुबी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों तो देश वेक अच्छे और जिम्मेदार विपक्ष की जरुरत है ये प्रधान मंत्री ने साथी कहा और साथ ये भी कहा कि जनता विपक्ष से एक अच्छे कदम की अपेक्षा रखती है तो प्रधान मंत्री को आप सुन रहे थे जब वो मेडिया से सम्भोधित कर रहे थे आज अठारवी लोग सभा के लिए आज जो सत्र बुलाए गया है पहला दिन है उसका और सत्र की शिर को धन आप सुन रहे थे